नमस्कार दोस्तों, welcome to Aarambh education empowering aspirants. देखिए, hostalwarden में जो आप लोग का चार नंबर का नया पार्ट जुड़ा हुआ है, योग और शिक्षा वाला पार्ट, जो फिजिकल एजुकेशन का पार्ट है, उसमें शैक्षणिक योजनाओं वाला एक टॉपिक है। शैक्षणिक योजनाओं में आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट योजना है शैक्षणिक योजनाओं में, वो योजना है मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना। कई सारी योजनाएं हैं, मैंने पीछ-, एक वीडियो में पिछला जब वीडियो बताया था तो मैंने आपको बताया था कि कहाँ से इसको कवर करना है करके। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट योजना एक है मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना। तो आप इस योजना को बहुत, इसमें किस तरीके से पढ़ना है, किन किन चीज़ों पे विशेष रूप से ध्यान देना है, उसको आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे और इस योजना को पूरा कंप्लीट करेंगे। और ये मैक्सिमम चांस है कि ये, ये वाली योजना, अगर योजना से सवाल आएगा तो इससे एक ना एक सवाल जरूर आपको देखने के लिए मिलेगा वीडियो में। इतना मैं बोल, मैं, पेपर में मैं इतना मैं बोल सकता हूँ आपको। अगर इसका पीडीएफ चाहिए रहेगा तो आप telegram channel जरूर ज्वाइन करिएगा, telegram channel पे आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना। देखिए, ये योजना मुख्य रूप से उस पर फोकस करती है नक्सल प्रभावित क्षेत्र में या अनुसूचित क्षेत्र में जो बच्चे हैं, जिनके माता-पिता जो हैं वो नक्सल, अ, हिंसा के तहत जो है जिनकी मृत्यु हो चुकी है, तो ऐसे बच्चों को शिक्षा देने के लिए ये चलाई गई, क्योंकि उस क्षेत्र में बच्चे जो है वो शिक्षा के में बहुत पिछड़े हुए थे। एक तो वो क्षेत्र ही पिछड़ा हुआ है, अनुसूचित क्षेत्र या नक्सल प्रभावित क्षेत्र जो है वो। अब उनके बच्चों को शिक्षा देने के लिए योजना जो है वो चालू की गई थी। सब योजना का कब चालू किया गया था ये अच्छे से याद रखना है। तो ये योजना जो है वो मुख्य रूप से चालू की गई थी वर्ष 2010 में। ठीक है, तो अगर आपको पूछेगा कि मुख्यमंत्री बाल भविष्य सहायता योजना, अ, सुरक्षा, बाल भविष्य सुरक्षा योजना कब चालू की गई थी, तो 2010 में इसको चालू किया गया था। इसमें कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट है मैंने हाईलाइट भी कर दिया है, बॉक्स में भी डाला हुआ है। इसका उद्देश्य क्या था, तो 2010 में चालू हुआ। तो नक्सल प्रभावित जिलों के बच्चों के सर्वांगीण विकास हेतु शिक्षा, आवास, भोजन, खेल और मनोरंजन सारी सुविधाएं प्रदान करने के लिए संरक्षक भूमिका निभाते हुए रोजगार में स्थापित कर जीवन में स्थायित्व पैदा करना, मतलब उनकी शिक्षा की व्यवस्था करना, उनके लिए रहने का, मतलब ये आवासीय विद्यालय है, यहाँ पर हॉस्टल की भी सुविधा दी जाती है, उनके भोजन को भी यहाँ पर फ्री दिया जाता है, उनको खेल के लिए भी ग्राउंड वगैरह भी व्यवस्था कराया जाता है। इन सारी योजनाओं को, मतलब इन सारी सुविधाओं को बच्चों को देना जो नक्सल हिंसा से प्रभावित हैं, जो जिले में रहते हैं, कौन से जिले में रहते हैं, जो नक्सल प्रभावित जिले हैं, कौन-कौन से जिले हैं मैं ये भी बताऊंगा आपको। यहाँ पर इस पीडीएफ में इसमें दिया नहीं हुआ है जहाँ से मैं आपको सोर्स बताया हूँ, ये मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे दिया हुआ है, नक्सल प्रभावित क्षेत्र कौन सा है, नक्सल प्रभाव मतलब कि जो आप एक कह लीजिए अनुसूचित क्षेत्र कौन सा है, वो हम लोग देखेंगे, है ना। तो चलिए, यहाँ पर तो 2010 से ये चालू हुआ है, जिसमें ये सारी सुविधाएं उनको दी जाती है। अब 2022-23 में जब यहाँ पर चालू किया गया इस योजना को 2010 में, तो बजट में प्रावधान था 200 लाख, मतलब कि 2 करोड़ का, और 2022-23 में यहाँ पर देखिए तैंतीस सौ तिरपन लाख रुपए, मतलब मान में देखेंगे तो 33 करोड़ के आसपास जो है वो यहाँ पर प्रावधान किया गया है। अब यहाँ पर चार घटक है, इसमें चार चीज़ों को शामिल किया गया, चार तरीके से इसको देखा जाता है। क्या है? आस्था, निष्ठा, प्रयास और सहयोग। तो इसमें पेपर में आ सकता है आपको कि ये वाला जो योजना है मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना, इनके घटकों में कौन सा, कौन सी योजना इनके घटकों में शामिल नहीं है, पेपर में आ चुका है ये सवाल, है ना। यहाँ से सवाल अन्य पेपरों में व्यापम के बने हुए हैं। तो क्या-क्या शामिल है? आस्था, निष्ठा, प्रयास और सहयोग, चार चीज़ें शामिल हैं। अब क्या है ये आस्था, निष्ठा, प्रयास और सहयोग? तो आस्था, आस्था क्या चीज़ है? तो यहाँ पर देखेंगे आप, नक्सल हिंसा से अनाथ हुए बच्चे, मतलब कि ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता जो हैं वो नक्सल हिंसा में, नक्सली हमले में जिनके माता-पिता की मृत्यु हो गई है, उनके लिए दंतेवाड़ा जिले में क्या खोला गया है? दंतेवाड़ा जिला में आस्था गुरुकुल विद्यालय संचालित किया जा रहा है। तो ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता की मृत्यु नक्सली हमले में हो गई है, उनके लिए दंतेवाड़ा जिले में क्या चालू किया गया है? आस्था गुरुकुल विद्यालय संचालित किया गया है, है ना। तो किनके लिए चालू किया गया बोलेगा तो नक्सल हिंसा में अनाथ हुए बच्चों के लिए। अब यहाँ पर कौन से कौन से कक्षा में पहली से लेके बारहवीं तक के बच्चों को यहाँ तक शिक्षा दी जाती है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कौन से कौन से, तो पूरा फर्स्ट क्लास वन से लेके क्लास ट्वेल्व तक दंतेवाड़ा में ऐसे बच्चे जो अनाथ हैं उनको शिक्षा दी जाती है। चालू कब से हुआ? अच्छा, निःशुल्क शिक्षा तो दी ही जाती है, उसके साथ साथ हॉस्टल सुविधा भी है वहाँ पर, मतलब कि वहाँ पर आपको वहाँ बच्चों को रहने के लिए भी सुविधा दी जाती है ना। अब 2007 से ये चालू हुआ है, ये भी याद रखिएगा। अब चौंसठ विद्यार्थी थे, लेकिन अभी वर्तमान में अट्ठासी बालक हैं, कन्या 106 हैं, तो टोटल कितने हैं? 204 विद्यार्थी यहाँ पर अध्ययनरत हैं। आंकड़ों को ज़्यादा फोकस करने का जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रखिएगा कि शुरुआत कब से हुआ है, कब से कौन से कौन से शिक्षा तक, कौन से कौन से कक्षा तक विद्यार्थियों को यहाँ पर शिक्षा दी जाती है। तो पहली से क्लास वन टू ट्वेल्थ कब से चालू हुआ है? 2007 से। और इसका उद्देश्य क्या है? तो नक्सल हिंसा से अनाथ हुए बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना और आवासीय सुविधा प्रदान करना। सीधा तीन चीज याद रखना है बस, उसके अलावा कोई चीज याद नहीं रखना है, है ना। देखिए अब यहाँ पर निष्ठा, तो पहली बात यह कि ये चालू कब से हुआ, तो यहाँ पर आप देखेंगे बीस इक्कीस से ये योजना जो है वो बंद कर दिया गया है ना। तो ये चालू जो हुआ है ये 2010 में इसके साथ चालू होने के साथ ही चालू हो गया था, लेकिन 2020-21 में बंद कर दिया गया। तो चार घटक हैं, आस्था, निष्ठा, प्रयास और सहयोग, उसमें से कौन सा बंद कर दिया गया है? तो जो निष्ठा है उसको बंद कर दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये क्या था? तो राजनांदगांव जिले में शैक्षणिक मतलब कि राजनांदगांव जिले में ये जो है वो संचालित हो रहा था, और ये नक्सल हिंसा में मृत माता पिता के बच्चे और पीड़ित परिवार के बच्चों के लिए संचालित किया जा रहा था।
इसमें इसके तहत क्या किया जाता था, तो जिला प्रशासन के द्वारा अब ये प्राइवेट स्कूल से टाई अप कर लिया जाता था और बच्चों की शिक्षा पे अगर कहीं सौ रुपये खर्चा हो रहा है तो उसमें से का पच्चीस परसेंट मतलब कि पच्चीस रुपये, सौ का पच्चीस रुपये शिक्षण शुल्क के रूप में प्राइवेट स्कूल्स को क्या किया जाता था, जिला प्रशासन के द्वारा दे दिया जाता था, है ना। बाकी बच्चे जो है वो राजनांदगांव जिले के शैक्षणिक संस्था में अध्ययन कर रहे थे इससे संबंधित, है ना। तो यहाँ पर बीस इक्कीस से योजना तो बंद कर दिया गया है, ठीक। अब इसके बाद यहाँ पर नए विद्यार्थियों को प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। आगे हम लोग देखेंगे जो प्रयास है वो प्रयास किस नाम से संचालित है, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है। तो स्वर्गीय राजीव गांधी बाल भविष्य सुरक्षा प्रयास आवासीय विद्यालय। तो प्रयास आवासीय विद्यालय किस नाम से संचालित है, राजीव गांधी बाल भविष्य सुरक्षा, इसके नाम से, मतलब राजीव गांधी के नाम से संचालित है। ये अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसकी शुरुआत कब से हुई, 26 जुलाई 2010 से इसकी शुरुआत हुई है। अच्छे से याद रखिएगा, प्रयास आवासीय विद्यालय की शुरुआत 26 जुलाई 2010 से हुई है, है ना। अब यहाँ पर देखिए कहाँ कहाँ संचालित है। संपूर्ण अनुसूचित क्षेत्र में संचालित है और उसके सहित गैर अनुसूचित क्षेत्र में स्थित नक्सल प्रभावित जिले के आदिवासी उपयोजना क्षेत्र के विद्यार्थियों को भी दिया जा रहा है। तो दो चीज़ें यहाँ पे शामिल है, अनुसूचित क्षेत्र, अब अनुसूचित क्षेत्र में जिले कौन-कौन से हैं, और आदिवासी उपयोजना क्षेत्र मतलब आदिवासी उपयोजना क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन से जिले शामिल है। तो मैं आपको टेबल चार्ट सहित बताता हूं, वो आप ध्यान रखिएगा क्योंकि इसी से पेपर में पेपर में सवाल पूछा जाता है कि ये कौन-कौन से जिले शामिल है, कौन-कौन से जिले शामिल नहीं है, ठीक है। तो अच्छे से इसको ध्यान रखना है, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए राजस्व जिला, तो टोटल छत्तीसगढ़ में राजस्व जिले हैं टोटल कितने, 28 है ना, वर्तमान में प्रशासनिक प्रतिवेदन के आधार पे। अब पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले, मतलब ऐसे जिले जो पूर्णतः जिसको क्या किया गया है, पांचवी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्र में शामिल किया गया है, ऐसे जिलों की संख्या है 14, है ना। तो अनुसूचित क्षेत्र में शामिल, अनुसूचित क्षेत्र में चल रहा है वो योजना, तो यहाँ पर कितने जिले में चल रहा है बोलेगा तो 14, है ना। और आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र मतलब ऐसे जिले जो पूरे तरीके से अनुसूचित क्षेत्र में शामिल नहीं किया गया, उसके कुछ हिस्से को अनुसूचित क्षेत्र में, कुछ विकास खंडों को शामिल किया गया है, ऐसे जिलों की संख्या है 6। और तीसरा है आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में शामिल जिले, तो ऐसे जिले की संख्या है 25, है ना, जो आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में सम्मिलित है, ऐसे जिलों की संख्या कितनी, 25। अब देखिए ये जो अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले हैं, मैं आपको यहीं पर याद करा दूंगा कि अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले कितने ठो हैं। तो यहाँ पे आप अपन देखेंगे, देखो ये जो आपके 7 जिले हैं बस्तर संभाग में, बस्तर संभाग के 7 जिले कौन कौन से, कांकेर है ना, नारायणपुर, कोंडागांव, बीजापुर, दंतेवाड़ा, बस्तर और सुकमा। तो यहाँ पर कितना हुआ? तीन, तीन, छः और एक सात, तो सात जिला यहाँ हो गया। ऊपर से सरगुजा संभाग के कितने जिले? तो मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर एक, कोरिया दो, सरगुजा तीन, बलरामपुर आ, क्या बोलते हैं चार, है ना, मतलब यहाँ पर मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा पाँच और जसपुर छः। तो यहाँ पर के छः जिले। तो सात और छः कितने हो गए टोटल? सात और छः टोटल हो गए तेरह। तो यहाँ पर बस्तर संभाग के सात जिले और सरगुजा संभाग के छः जिले, प्लस एक जिला और शामिल है जिसका नाम है क्या? कोरबा। तो यहाँ पर एक जिला और है तो क्या हो गया? कोरबा। तो टोटल चौदह जिले जो हैं पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले हैं। सात बस्तर संभाग, छः सरगुजा संभाग और एक कोरबा, कोरबा जिला मतलब बिलासपुर संभाग का जिला है कोरबा। ऐसे याद रखना है आपको, तो आसानी से क्या होगा, याद हो जाएगा। अब आपको पूछेगा निम्न में से अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले नहीं है, तो आप लगा लोगे कौन सा नहीं है, चार ऑप्शन दिए रहेगा तो। और आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में शामिल जिले कितने ठो हैं? पच्चीस ठो हैं। और अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र में छह जिले शामिल हैं। अब आंशिक रूप से ये जो आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में सम्मिलित जिले पच्चीस, इसको कैसे याद करेंगे? तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर देखिए आप, ये छह जिले जो यहाँ पर आठ जिले जो है ना, टोटल वर्तमान में छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या कितनी है? तैंतीस। टोटल कितने जिले हैं? तैंतीस। अब तैंतीस में ये जो आठ ठो जिले हैं ना, ये आठ जिले जो यहाँ पर लिस्टेड हैं, वो आठ जिले इस उपयोजना के तहत, आदिवासी उपयोजना के तहत शामिल नहीं है। तो तैंतीस में से आठ आप माइनस कर दोगे तो आ जाएगा पच्चीस, तो बाकी पच्चीस शामिल हैं। तो जो शामिल नहीं है उनको याद कर लो, आठ ठो शामिल नहीं है, बाकी याद कर लेना आप लोग, पच्चीस ठो शामिल हैं। तो कौन कौन से शामिल नहीं है? मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर शामिल नहीं है, सक्ती शामिल नहीं है, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, एम एम ए मतलब लिख लीजिएगा आप लोग, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, सारंगढ़ बिलाईगढ़ शामिल नहीं है, बेमेतरा शामिल नहीं है, रायपुर शामिल नहीं है, दुर्ग शामिल नहीं है और खैरागढ़ छुईखदान गंडई शामिल नहीं है। तो ये आठ जिले जो है वो आदिवासी उपयोजना के तहत शामिल नहीं है, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में सम्मिलित जिले पच्चीस हैं, आठ सम्मिलित नहीं है, तो बाकी जो जिले हैं वो क्या है, सम्मिलित हैं। इस तरीके से याद करेंगे तो जल्दी याद हो जाएगा, पूरा रटना नहीं पड़ेगा किसी तरीके से, है ना। इसको ऐसे याद किया जाता है। चलिए हम लोग अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अब समझ में आ गया ये कहाँ कहाँ संचालित है। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो योजना है मतलब प्रवास आवासीय विद्यालय अनुसूचित क्षेत्र में, मतलब अनुसूचित क्षेत्र में शामिल जिले कितने हैं, चौदह, मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पर आप देखेंगे आदिवासी उपयोजना क्षेत्र मतलब पच्चीस ठो आप आदिवासी उपयोजना क्षेत्र में शामिल हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या किया जाता है प्रवास आवासीय विद्यालय में, तो सबसे पहले तो शुरुआत याद रखना कि कब से शुरुआत हुआ था, छब्बीस जुलाई दो हज़ार दस। यहाँ पर क्या किया जाता है, कोचिंग सुविधा उपलब्ध कराई जाती है, ट्यूशन किस चीज़ के लिए, यहाँ पर नौवीं से बारहवीं तक हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी स्तर के अध्यापन के साथ साथ, है ना, मतलब नौवीं से बारहवीं तक इन जगहों पर क्या कराया जाता है, पहले तो नौवीं से बारहवीं तक पढ़ाया जाता है और उसके साथ साथ ही engineering, medical, CA, CS, CMA, CLAT, NTS, NTSC, सब के लिए क्या किया जाता है, कोचिंग दिया जाता है। ये सब क्या है, इंजीनियरिंग का entrance exam, medical, CA, CS। तो नौवीं से बारहवीं के दौरान जाते हैं ना बच्चे कोटा वोटा पढ़ने के लिए, तो वहाँ पर क्या किया जाता है, इन क्षेत्रों में जहाँ पर ये अनुसूचित क्षेत्र हैं या आदिवासी उपयोजना क्षेत्र हैं, वहाँ पर के बच्चों को ये सारी चीज़ों की कोचिंग दी जाती है ताकि वो एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करके अच्छे इंस्टीट्यूट्स में, अच्छे कॉलेजेस में दाखिला ले सके। ठीक है, तो ये योजना पिछली योजना से अलग है भाई। पिछला जो हम लोग पढ़े थे योजना, मतलब कि जो आस्था और क्या बोलते हैं निष्ठा, ये सब स्कूल की योजना थी, स्कूल सुविधा और उसके साथ हॉस्टल की सुविधा। लेकिन ये जो योजना है वो आपको क्या कर रहा है, एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करवा रही है। अब इसके लिए कौन-कौन से विद्यालय में सुविधा उपलब्ध है, तो यहाँ पर आप देखेंगे रायपुर जिले के यहाँ पर बालक और कन्या, मतलब लड़के और लड़की, मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग-अलग आवासीय विद्यालय स्थित है। कहाँ कहाँ पर है, सड्डू और गुड़ियारी में। सड्डू और गुड़ियारी में ये जो प्रयास आवासीय विद्यालय है वो संचालित किया जा रहा है। और तो, तो रायपुर में तो दो ठो है, तो याद रखना दो ठो कहाँ है, तो रायपुर में है। रायपुर में कितना ठो है, दो ठो, बाकी सब जगह पे एक एक ठो है। रायपुर में दो ठो है। और कहाँ कहाँ है, बिलासपुर, सरगुजा, दुर्ग, बस्तर, कांकेर, कोरबा और जशपुर। तो इतने जिलों में प्रवास आवासीय विद्यालय संचालित है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है पेपर में, प्रवास आवासीय विद्यालय कितने जिलों में संचालित है छत्तीसगढ़ में। तो एक तो रायपुर हो गया, दूसरा बिलासपुर हो गया, तीसरा सरगुजा हो गया, चौथा दुर्ग हो गया, पांचवा बस्तर हो गया, छठवां कांकेर हो गया, सातवां कोरबा हो गया और आठवां कहाँ है, जशपुर हो गया। तो यहाँ पर आठ जिले में स्थित है। लेकिन अगर कुल संख्या बोलेगा तो नौ है प्रवास आवासीय विद्यालय का। नौ क्यों है, क्योंकि रायपुर में दो ठो है, तो रायपुर में दो ठो और बाकी सात ठो, सात ठो बाकी सात जिले में। तो जिले की संख्या अगर पूछेगा आपको कितने जिलों में संचालित है तो आठ, लेकिन संख्या अगर आपको प्रवास आवासीय विद्यालयों को ही पूछ लिया तो नौ है। कौन से जिले में दो ठो आवासीय विद्यालय संचालित है प्रवास, तो रायपुर में दो ठो आवासीय विद्यालय संचालित है। इसी तरीके का क्वेश्चन आपके प्रीवियस पेपर में आया हुआ है, याद रखना है ना। चलो, कोचिंग इत्यादि की सुविधा उपलब्ध कराई जाती करियर को उज्जवल बनाने के लिए, है ना। विद्यालय में अध्यापन हेतु कोचिंग निजी सेंटर। अच्छा, कोचिंग की जो सुविधा उपलब्ध कराई जाती है वो कैसे उपलब्ध कराई, विद्यालयों को अध्यापन एवं कोचिंग निजी कोचिंग संस्थानों के माध्यम से प्रदान किया जाता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से टाई अप है इन लोग का, तो यहाँ पर बच्चे पढ़ते हैं स्कूल में और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से टाई अप है, वहाँ पर उनको मुफ्त में वो सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। ठीक है, प्रथम चरण में क्या किया जाता है, अब इसका दो चरण में उपलब्ध कराया जाता है। पहली चरण में नौवीं दसवीं के अध्यापन के साथ, मतलब नौवीं दसवीं क्लास के साथ इंजीनियरिंग मेडिकल कॉलेज की मतलब एंट्रेंस एग्जाम की बेसिक तैयारी और एनटीएससी की विज्ञान पहेली, ओलंपियाड जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराकर उसमें शामिल किया जाता है। और दूसरे चरण में ग्यारहवीं बारहवीं की स्कूली शिक्षा के साथ जेई मेंस और एडवांस और NEET, PET, PMT, CA, CS, CLAT, ये सब चीज़ों की तैयारी सेकंड फेज में कराई जाती है। जब बच्चे नौवीं दसवीं में होते हैं तो इन सब चीज़ों की तैयारी कराई जाती है, और जब बच्चे सेकंड स्टेज में ग्यारहवीं बारहवीं में पहुंचते हैं तो ये सब चीज़ों की तैयारी वहाँ पर करवाई जाती है। अच्छे से याद रखिएगा इसको, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर जो पूरा डेटा दिया हुआ है कि ग्यारहवां बैच, ग्यारह ठो बैच अभी तक संचालित हो चुका है, जिसमें से आप देखोगे एनआईटी में दस स्टूडेंट गए हुए हैं, आईआईटी में चवालीस गए हुए हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज में एक सौ पचपन टोटल है ना, मैं बीस इक्कीस में ग्यारहवें बैच में, और अभी लेटेस्ट का बता रहा हूँ मध्यालय वहाँ पर चिकित्सा में मेडिकल में तीन लोगों का सिलेक्शन हुआ, टोटल एक सौ सात, एक सौ तीन सौ पाँच, नौ सौ अट्ठासी, सैंतालीस। एक बार देख लीजिएगा, बाकी डाटा तो मेरे ख्याल से नहीं पूछना चाहिए, व्यापम में बहुत ज़्यादा डेटा पे फोकस नहीं करता है, है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती है, भवन, प्रांगण, आवास, मैस सुविधा, पुस्तकालय, प्रयोगशाला, सारी चीज़ें जिनको ही इनको पूर्णतः निःशुल्क प्रदान की जाती है। अब यहाँ पर क्या किया जा रहा है, प्रयास विद्यालय की सफलता को देखते हुए और क्या कार्य किए जा रहे हैं। तो अब देखो क्या किया जा रहा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से आप सवाल आते हैं। प्रयास विद्यालय में आई आई I T में प्रवेश विद्यार्थियों को, जो बच्चे जो हैं इंजीनियरिंग में सेलेक्ट हो गए, आईआईटी का एग्जाम निकाल लिए, उनको हर साल चालीस हज़ार रुपये दिया जाता है। प्रयास विद्यालय से जो सेलेक्ट हुए हैं बच्चे, उनको हर साल क्या दिया जाता है, चालीस हज़ार रुपये प्रति विद्यार्थी प्रति वर्ष, हर साल चालीस हज़ार रुपये दिया जाता है। कितना दिया जाता है करके पूछता है पेपर में, है ना। तो जैसे कि इंजीनियरिंग चार साल का होता है, तो चार साल में चार चौक सोलह लाख रुपये, मतलब एक लाख साठ हज़ार रुपये दिया जाएगा, हर साल चालीस हज़ार रुपये दिया जाएगा फीस, ताकि वो लोग पटा सके अपना। उसके अतिरिक्त आईआईटी एवं एनआईटी में प्रवेशित छात्रों को लैपटॉप हेतु राशि प्रदान की जाती है। तो इसके अतिरिक्त चालीस हज़ार तो दिया ही जाता है, लैपटॉप के लिए अलग से राशि दिया जाता है। तो ये है क्या प्रयास। प्रयास से सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं, याद रखना, प्रयास से ही सबसे ज़्यादा सवाल आएगा। अब आ गया क्या, सहयोग बच गया। मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना के तहत घटक अंतर्गत बारहवीं उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाती है, सहयोग के तहत हेल्प की जाती है ताकि वे हायर एजुकेशन हासिल कर सकें, उच्च अध्ययन कर रोजगार प्राप्त कर सके। अनाथ बच्चों को पोस्ट मैट्रिक पाठ्यक्रम की पढ़ाई के दौरान शिक्षण शुल्क एवं आने जाने के व्यय की प्रतिपूर्ति की जाती है। जो बच्चे अनाथ हैं उनको क्या किया जाता है, दसवीं के बाद पाठ्यक्रम की पढ़ाई के दौरान क्या किया जाता है, मतलब उसका फीस पे किया जाता है और क्या किया जाता है, उसको आने जाने की सुविधा भी उपलब्ध कराई जाती है। तो ये सहयोग के माध्यम से क्या किया जाता है, बारहवीं उत्तीर्ण छात्रों को तो कराया ही जाता है, साथ साथ दसवीं के बाद वो बच्चों को भी इसके तहत सुविधाएं दी जाती हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर आप प्रयास आवासीय विद्यालय दुर्ग का है, ये कांकेर का है, देखो यहाँ पे कांकेर के बच्चे हैं, यहाँ पर बिलासपुर के बच्चे हैं और यहाँ पर सड्डू रायपुर के बच्चे हैं। तो प्रयास मतलब कौन कौन सा योजना कब कब शुरुआत हुआ था, इसके उद्देश्य क्या क्या हैं, कहाँ कहाँ संचालित है, ये सब आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़िएगा। और अगर इसका अगर आपको telegram channel जरूर ज्वाइन करिएगा, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने आपको सोर्स वगैरह भी बताया, तो वो वाला वीडियो भी जाके देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, मेरा प्रयास अच्छा लग रहा होगा। अगर आप वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।